हाय फ्रेंड्स, जय माता रानी। कैसे हो आप सब। आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ karele ki sabji की रेसिपी। आज हम बनाएंगे karele ki sabji. तो ये मैंने बिल्कुल छोटे साइज़ के और कच्चे करेले लिए हैं, लगभग 7-8 करेले हैं। तो हम आज इनकी सब्जी बनाएंगे। karele ki sabji बहुत से लोग बनाते हैं लेकिन उनसे अच्छी नहीं बन पाती, वो कड़वी हो जाती है और उसका स्वाद बिल्कुल भी अच्छा नहीं आता। तो आज जिस प्रकार से मैं karele ki sabji बनाना बताती हूँ, अगर आप इस तरीके से बनाएंगे ये आपकी सब्जी बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनेगी, बहुत ही स्वादिष्ट और स्वास्थ्य के लिए हेल्दी होती है। तो आप भी ये सब्जी जरूर ट्राई कीजिएगा। तो सबसे पहले हम करेले के छिलकों को हटा लेते हैं। हम इसके छिलकों को थोड़ा थोड़ा ही हटाएंगे, ज़्यादा नहीं हटाएंगे। तो चाकू की सहायता से इसको थोड़ा थोड़ा से हटा लेंगे। आज हम बनाएंगे भरवा करेला। हल्का हल्का इसका छिलका हटा लिया है। अब इसमें एक कट लगा देंगे बीचों बीच। आप देख सकते हैं कि इसमें बीज बहुत ही कच्चे हैं, तो इन्हें निकालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये तो बहुत कच्चे हैं तो इसका टेस्ट सब्जी में बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा और मसाले के साथ अच्छे से भुन जाएंगे। तो हम इसको अच्छे, मैंने एक बड़े बर्तन में पानी लिया है। इस पानी के अंदर हम 3 चम्मच भर के नमक डाल देंगे। अब इसको अच्छे से मिला देंगे। अब सभी करेले को हम छिलके हटा हटा के इसके अंदर डालते जाएंगे इस नमक के पानी में। तो इससे क्या होगा कि करेले का जो कड़वापन है वो नमक के पानी में ही निकल जाएगा, बिल्कुल भी करेले कड़वे नहीं बनेंगे। तो हम एक एक करेले को कट करते जाएंगे, छिलके हटाते जाएंगे और इसके अंदर डालते जाएंगे। आप देख सकते हैं कि हमारे करेले में बिल्कुल भी बीज नहीं है, बिल्कुल कच्चे करेले हैं, तो हम इनके बीज नहीं हटाएंगे, इसमें डाल देंगे। ऐसे ही हम सारे करेले कट कर लेंगे। हमने एक एक करके सारे करेले को नमक के छिलके हटाकर नमक के पानी में डाल दिया है। अब लगभग हम सारे करेले को इनको 15 मिनट के लिए इसी पानी में छोड़ देंगे। ये हमने इसके छिलके जो हटाए थे इनको हम फेंकेंगे नहीं, ये हमने निकाल दिए हैं। तो इसमें 2 चम्मच भर के हम नमक डाल देते हैं ताकि इनमें भी बिल्कुल कड़वापन ना रहे। अब इसको अच्छे से मिला देंगे।
और इसको भी हम रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। जब तक हम इनको पानी में रेस्ट के लिए छोड़ते हैं तब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मैंने 10-15 लहसुन की कलियां ली थी और 1 इंच अदरक का टुकड़ा, जिसको अच्छे से मैंने मोटा मोटा क्रश कर लिया है। तो अब इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, तो मैं 1 चम्मच डाल रही हूँ नमक, 1 चम्मच भर के डाल रही हूँ मैं हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर। इससे हमारे मसाले की कोटिंग बहुत अच्छी होगी और सब्जी में इसका खुशबू और इसका फ्लेवर दोनों ही टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो 3 चम्मच हम डाल देंगे धनिया पाउडर, 1.5 चम्मच डाल देंगे आमचूर पाउडर। अब इसको अच्छे से अच्छा पेस्ट बना लेंगे। तो इसमें हम थोड़ा पानी डाल देंगे। एकदम से टाइट पेस्ट बनाना हमें, ताकि हम जब करेले में भरें तो वो अच्छे से इसमें सेट हो जाए। इससे ज़्यादा लिक्विड में नहीं बनाना है। तो इसको अच्छे से मिला लेंगे। मैंने जितना भी मसाला लिया वो सारे इन करेलों के अकॉर्डिंग ही लिया है। अगर आप ज़्यादा करेले बना रहे हो तो इसके अकॉर्डिंग आप मसाला ज़्यादा या कम ले सकते हैं। कि मसाला हमारा बनके तैयार हो चुका है, एकदम से टाइट पेस्ट बन चुका है। हमें ऐसा ही पेस्ट बनाना है, ज़्यादा लिक्विड में नहीं बनाना। अब करेले को पानी में रखे हुए लगभग 15 मिनट हो चुके हैं, तो हम इसको धो 3-4 बार मैंने अच्छे पानी से धो लिया है। अब इनमें बिल्कुल भी पानी नहीं है और बिल्कुल भी इनमें नमक भी नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि हमारे करेले ऐसे होने चाहिए कि इनको जब निचोड़ें तो इनमें बिल्कुल भी पानी ना हो। इनको अच्छे से निचोड़ लेना है और इनमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए, एकदम से ड्राई ड्राई हो जाएंगे। तो अब इसमें भरेंगे हम ये मसाला जो हमने छिलके को नमक में डालना था, उसको भी मैंने अच्छे से 3-4 बार पानी से धो के निचोड़ के ले लिया है। तो इसको भी हम तेल में फ्राई करेंगे। तो अब इस एक बार हम सारे करेले को अच्छे से इसमें मसाला भर लेते हैं। तो एक एक करके हम सारे करेले को भर लेते हैं। हमने सारे करेले में मसाला डाल लिया है। यह मसाला भी हम सब्जी बनाते समय इसके अंदर डाल देंगे, तो इससे सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो अब चलते हैं फटाफट इसे बनाने की प्रोसेस में। मैंने गैस को ऑन करके इस पर कढ़ाई रख दी है। अब इसमें हम डालेंगे मस्टर्ड ऑयल। हम 2 चम्मच मस्टर्ड ऑयल डालेंगे। जैसा हम नॉर्मली सब्जी बनाते हैं उसके अकॉर्डिंग ही ऑयल डालेंगे। इसको थोड़ा हम गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे हम 1 चम्मच जीरा, थोड़ी सी हींग। अब इनको अच्छे से चटकने देंगे। अब हम डालेंगे इसमें एक मैंने हरी मिर्च ली है बड़े साइज की, इसको मैंने बारीक कट कर लिया। अब इसको हरी मिर्च को डाल देंगे, इसको अच्छे से मिला देंगे। गैस की फ्लेम को हम थोड़ा मीडियम कर देंगे, लो टू मीडियम रखेंगे। अब हम करेलों को लेंगे और एक एक को इसके अंदर तेल में छोड़ देंगे। गैस की फ्लेम मीडियम है, मीडियम फ्लेम पे इनको अच्छे अच्छे से पकने देंगे लगभग 10-15 मिनट के लिए। तो इनको बीच बीच में हम चलाते रहेंगे। अब हम इसी स्टेज पे जो हमने छिलका हटाया था ना करेले का, वो डाल देंगे। इसको बिल्कुल मैंने निचोड़ दिया, इनमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। ये भी साथ साथ तेल में फ्राई हो जाएंगे तो इनमें बिल्कुल भी कड़वापन नहीं होगा और इनका क्रंचीनेस सब्जी में बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। जब सब्जी खाएंगे तो ये एकदम से कुरकुरी और स्वादिष्ट लगेगी। तो अब इनको भी अच्छे से थोड़ा मिला देंगे। अब इस स्टेज पे हम डाल देंगे वो लगभग इनको भूनते हुए हो गए 5 मिनट। तो 5 मिनट बाद में हम इसमें डाल देंगे ये सारा मसाला जो बचा हुआ था। अब इनको अच्छे से मिला देंगे। सब्जी में इस तरह से हम मसाला ऊपर से डालते हैं तो इसकी कोटिंग बहुत अच्छी हो जाती है और खाने का टेस्ट और स्वाद दोनों ही बढ़ जाते हैं। 50% करेले पक भी चुके हैं। तो अब इस स्टेज पे हमने मसाला डाला है तो बिल्कुल भी जलेगा नहीं। अब इसको अच्छे से पकने देंगे। सब्जी को पकते हुए लगभग हो गया 7-8 मिनट। इसके बाद हम चेक कर लेते हैं, हमारी सब्जी एकदम से बन चुकी है। आप देख सकते हैं मसाला बिल्कुल भी नहीं जला है और पैन के अंदर देखना बिल्कुल भी ऑयल नहीं है। तो हमारी सब्जी कम ऑयल में ही इतनी अच्छी और टेस्टी बनके तैयार हो चुकी है। एक बार हम चेक कर लेते हैं कि सब्जी पकी या नहीं। ये आसानी से ही टूट रहा है, तो सब्जी बिल्कुल पक के तैयार हो चुकी है। तो हमें इसी स्टेज तक इसे पकाना है। तो आप भी एक बार ऐसे सब्जी ज़रूर बनाइएगा और मुझे ज़रूर बताइए कि आपकी सब्जी इस तरीके से बनाने से कड़वी बनती है या नहीं। सब्जी को हम एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं। तो मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ कि कैसा आया है। ये देखो कितनी अच्छी हुई है। जो हमने ऊपर से मसाला डाला था उसकी वजह से हमारे करेले के ऊपर जो चारों तरफ जो मसाला लगा उसकी कोटिंग बहुत अच्छी हो गई है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे, बिल्कुल भी फीके नहीं लगेंगे। अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर कर लीजिएगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।